दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ top two dark mode special M I themes. यहाँ पे आप देख सकते हो आपको फर्स्ट वाली थीम ड्रैगन बॉल के ऊपर देखने को मिलेगी। कंट्रोल सेंटर आपको यहाँ पे फुल चेंज देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे आपको जो सिस्टम यूआई देखने को मिलेगी वो भी कंप्लीट यहाँ पे चेंज हो जाएगी। तो वीडियो को एंड तक वॉच करना, सब कुछ बताने वाला हूँ कैसे आप themes को डाउनलोड करोगे एंड यहाँ पे हम किसी भी थर्ड पार्टी थीम का यूज़ नहीं करेंगे। तो वीडियो को एंड तक वॉच करना, तो एंड वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड बात करते हैं हमारी फर्स्ट नंबर की थीम के बारे में। तो आप देख सकते हो आपको होम स्क्रीन डिजाइन कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पे मैंने वॉलपेपर चेंज कर रखा है। अगर आपको डाउनलोड करना है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। कंप्लीट यहाँ पे जो आपको क्लॉक विजिट देखने को मिलती है वो भी यहाँ पे चेंज हो जाएगी। एंड आइकन्स की बात करते हैं तो आइकन्स मुझे ज़्यादा कुछ खास नहीं लगे, बट बॉटम में आपको जो सर्च बार देखने को मिलता है उसको चेंज करके दिया जाता है। अब बात करते हैं सबसे प्रीमियम फीचर के बारे में, वो इसका कंट्रोल सेंटर। जैसे आप इसको ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे लुक देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको जो volume bar and brightness level देखने को मिलता है वहाँ पे ड्रैगन बॉल का टेक्स्ट ऐड करके दिया जाता है एंड टॉगल्स आपके सामने कंप्लीट चेंज हो जाएंगे एंड बैकग्राउंड भी आपके सामने चेंज हो जाएगा। बात करें नोटिफिकेशन सेंटर के बारे में तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू देखने को मिलेगा। टॉप में आपको जो स्टेटस बार देखने को मिलता है वो भी आपके सामने चेंज हो जाएगा। बात करें यहाँ पे सेटिंग वाई के बारे में तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू देखने को मिलेगा एंड जो भी आप सिस्टम का एप्लीकेशन यूज करोगे उसमें प्रीमियम आपको वॉलपेपर्स मिलेंगे एंड कंप्लीट यहाँ पे लुक आपके सामने चेंज हो जाएगा। फॉन्ट भी आपको चेंज करके दी जाती है। बात करें यहाँ पे वॉल्यूम बार के बारे में तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे लुक देखने को मिलेगा। साथ ही इस थीम का सबसे प्रीमियम फीचर मुझे यहाँ पे डायलर कीपैड लगा एंड आप ऑन करोगे आपके सामने यहाँ पे जो फॉन्ट देखने को मिलते हैं डायलर कीपैड में वो कंप्लीट चेंज हो जाती है एंड यहाँ पे भी आपको वॉलपेपर चेंज करके दिया जाता है एंड कंप्लीट यहाँ पे कीपैड आपके सामने चेंज हो जाएगा। बट आपके स्मार्टफोन में एम आई you I dialer होना चाहिए, गूगल डायलर कोई सपोर्ट नहीं करेगा। बात करें लास्ट फीचर यानी लॉक स्क्रीन के बारे में तो आप ऑन करोगे आपके सामने यहाँ पे एक नॉर्मल सी लॉक स्क्रीन देखने को मिलेगी। यहाँ पे विजिट देखने को मिलती है वो चेंज हो जाती है एंड यहाँ पे आपको एक फिंगरप्रिंट एनिमेशन ऐड करके दिया जाता है, तो आप ट्राई कर सकते हो। एंड अब बात करते हैं इस थीम को आप डाउनलोड कैसे करोगे। तो थीम को डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नेम सर्च करना पड़ेगा, D V R K dragon ball के नाम से आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। थीम को यहाँ पे डाउनलोड कर लेना। यहाँ पे आपको charging animation, boot animation and यहाँ पे प्रीमियम फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। साथ ही आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हमारी सेकंड नंबर की थीम के बारे में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे होम स्क्रीन डिजाइन कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पे मैंने वॉलपेपर ऐड नहीं कर रखा, इस थीम में ही आपको ये वाला वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। साथ ही विजिट आपके सामने चेंज हो जाएगी एंड यहाँ पे आपको जो आइकन पैक देखने को मिलता है वो भी आपके सामने कंप्लीट चेंज देखने को मिलेगा।
अब बात करते हैं सबसे प्रीमियम फीचर के बारे में, वो इसका कंट्रोल सेंटर। जैसे आप इसको ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे लुक देखने को मिलेगा। वॉलपेपर आपके सामने चेंज हो जाएगा, साथ ही टोगल्स आपको देखने को मिलते हैं वो भी चेंज हो जाएंगे। एंड अब मैं आपको जो फीचर बताने वाला हूँ वो इस थीम का सबसे प्रीमियम फीचर देखने को मिल जाता है। इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बना रखी है। यहाँ पे आप स्टेटस बार को ऑन करोगे, देखो अब आपके स्मार्टफोन में अगर फोर जी नेटवर्क शो करता है, आपका स्मार्टफोन फाइव जी को सपोर्ट नहीं करता है, तो यहाँ पे इस थीम में आपके जो फोर जी नेटवर्क है वो फाइव जी में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड यहाँ पे आपके सामने स्पीड भी यहाँ पे एमबी में कन्वर्ट हो जाएगी। साथ ही आगे बढ़ते हैं एंड बात करते हैं सेटिंग वाई के बारे में। तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू देखने को मिलेगा। बात करते हैं यहाँ पे वॉल्यूम बार के बारे में, तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे लुक देखने को मिलेगा। साथ ही बात करें डायलर कीपैड के बारे में, तो आप ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे लुक देखने को मिलेगा। बट आपके स्मार्टफोन में एम आई you I dialer होना चाहिए, गूगल डायलर को सपोर्ट नहीं करेगा। बात करें लास्ट फीचर यानी लॉक स्क्रीन के बारे में, वो भी आपको यहाँ पे एक नॉर्मल ही देखने को मिलेगा, ज़्यादा कुछ खास चेंज देखने को नहीं मिलेगा। बात करें थीम को डाउनलोड कैसे करोगे, तो सिंपल आपको थीम स्टोर ऐप की ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ये नेम सर्च करना पड़ेगा। तो देखो अगर आपको थीम का नेम सर्च करने में प्रॉब्लम आती है तो आप क्या करना है, यहाँ पे मैं बैक करता हूँ। बैक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में ये नेम टाइप करना है। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो, ये वाला नेम अगर आप टाइप करते हो तो आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगी थीम। एंड फर्स्ट नंबर पे थीम देखने को मिलेगी, यहाँ पे क्लिक करके इसको आप डाउनलोड कर लेना। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।